नमस्कार, आप देख रहे हैं Seedhi Baat. मैं हूं राहुल कंवल और आज हमारे खास मेहमान हैं वित्त राज्य मंत्री Jayant Sinha. स्वागत है आपका। राहुल गांधी ने इस वक्त बीजेपी पर बड़ा कड़ा हमला बोला हुआ है। हाल ही में उन्होंने कहा कि नमो का मतलब है कि नो एक्शन मैक्सिमम ओरेटरी, कि मतलब आपकी सरकार बातें ज्यादा करती है, काम बहुत कम। देखा जाए तो क्या तीन सौ पैंसठ दिनों का यही रिपोर्ट कार्ड है?
बिल्कुल गलत बात है। देखिए, ऐसा है कि हम लोगों ने धरातल पे जो उतार कर काम दिखाया है, मैं तो कहूँगा, दावे से कहूँगा राहुल जी कि पूरे हिंदुस्तान के इतिहास में एक साल में किसी भी सरकार ने इतना काम नहीं किया होगा। मैं आपको चार पांच प्रमुख उपलब्धियों के बारे में बताता हूं। पहली बात तो मैं ये कहूँगा कि जो देश के विकास की जो ट्रेन थी वो तो पटरी से गिर गई थी। जो हमें विरासत में सरकार मिली, वहाँ जो विकास की जो ट्रेन थी वो गिरी पड़ी थी, उसको हम लोगों ने पटरी पे डाला, पैसेंजर ट्रेन को राजधानी बना दिया। हाँ, लोग चाहें तो वो कहेंगे कि आपकी बुलेट ट्रेन क्यों नहीं बनी है, पर राजधानी तो एक साल में बना दी ना। ये एक बहुत बड़ी प्रमुख नहीं, देखिए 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 नहीं नहीं आप आपके समय मैं आंकड़ों के हिसाब से आपको पूरी स्पष्टता से बता दूं।
कैसे राजधानी कैसे बनी? पहले भी राजधानी जिस रफ्तार पर चलती थी आज भी उसी रफ्तार पर चलती है।
अगर आप जीडीपी ग्रोथ रेट देखिए सात प्रतिशत से ज़्यादा हो गया है। अगर आप महंगाई को देखिए जो पहले दस बारह प्रतिशत चल रहा था, आज के समय पाँच प्रतिशत है। करंट अकाउंट डेफिसिट को देखिए, जहाँ हमारा जो घाटा चल रहा था विदेश के साथ, जो हम लोग ट्रेड वगैरह कर रहे थे, उसको हम लोगों ने सही कर दिया है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने जो आर्थिक जो हमारे जो माहौल थे बिल्कुल बदल दिए।
नहीं, क्योंकि हाल में तमाम जितने भी ओपिनियन पोल आए मोदी सरकार के पहले साल के बाद, आपका वादा था कि अच्छे दिन आएंगे।
ये तो प्रमुख नहीं नहीं और दूसरा
जब इंडिया टुडे ने, बाकी चैनलों ने यह सवाल पूछा, ज्यादातर लोगों का कहना था कि अच्छे दिन अभी नहीं आए, तो अब आपने चेंज कर दिया है। अब मोदी जी कहते कि बुरे दिन खत्म हो गए। अरे वादा तो अच्छे दिन का था, बुरे दिन खत्म करने का थोड़ी था।
नहीं नहीं बिल्कुल आज के समय अगर आप विदेश में देखिए, कहीं भी देखिए, सब लोग कह रहे हैं कि अच्छे दिन बिल्कुल आ गए। मैं आपको एक आंकड़ा बताता हूं कि यूपीए की सरकार में यूपीए नहीं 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 अरे नहीं नहीं देखिए नहीं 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 यहाँ भी ये कह रहे हैं, मैं बोल रहा हूँ आप चाहे विदेश देखिए या देश में देखिए, अगर आप खुद अखबारों में जो आंकड़े अभी निकले हैं, जो सर्वेज हुए हैं, अगर आप लोगों से पूछिए कि आप लोग संतुष्ट हैं, मोदी सरकार ने बहुत कुछ काम किया हुआ है, तो आपको पता चलेगा सत्तर प्रतिशत से ज्यादा लोग।
सर विदेश में कह रहे हैं, विदेश से क्या मतलब है? चुनाव तो आपने यहां लड़ा, यहां जीता, यहां पे अच्छे दिन आने चाहिए ना।
और मैं बताऊं कि लोकतंत्र में अगर इस प्रकार का आपको सर्वे का रिजल्ट आ रहा है तो ये बड़ी विचित्र बात है, अद्भुत बात है। सत्तर प्रतिशत से ज्यादा लोग कह रहे हैं कि बहुत शानदार काम हुआ है। चाहे भ्रष्टाचार को देख लीजिए, चाहे बिजली को देख लीजिए, चाहे सड़कों को देख लीजिए, किस प्रकार से सड़कों की जाल हम लोग बिछा रहे हैं, चाहे आप देख लीजिए कि हम लोगों ने यूनिवर्सल सोशल सिक्योरिटी यानी जन सुरक्षा और जनधन में हम लोगों ने क्या किया है। अब मेक इन इंडिया
सर उनमें सत्तर फीसदी जो अकाउंट है वो तो आप तो वित्त राज्य मंत्री हैं, आपको ज्यादा मुझसे मालूम है।
नहीं नहीं देखिए नहीं आ, मैं
सत्तर फीसदी अकाउंट में शून्य बटा सन्नाटा पैसा है, तो आप दावा कर रहे हैं कि हमने अकाउंट खोल दिया।
नहीं नहीं आपके आंकड़े भी आपके आंकड़े भी गलत है।
अरे जनाब, अकाउंट खोलने से क्या
सत्तर प्रतिशत नहीं है, उससे कम है, मतलब पचास साठ प्रतिशत है जहां अभी पैसे नहीं है। परंतु देखिए जो जनधन नहीं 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 जो अकाउंट थे वो पेमेंट के लिए, भुगतान के लिए थे।
मतलब कि नाम के वास्ते अकाउंट हुए ना सर।
अगर आप अभी आगे जाकर देखें तो चाहे हम जन सुरक्षा की बात करें या नरेगा की बात करें, इन सब का भुगतान, चाहे आप जो पहल कार्य जो योजना चल रही है जिसमें कि गैस सब्सिडी वाला जो मामला है, ये भी आपको उन खातों से आपको मिलेगा। ना कोई दलाली होगी, ना कोई बिचौली होगी, नहीं।
सर अभी तक तो कुछ नहीं मिला।
आपको क्या मालूम है, देखिए भाई साहब, इस समय मैं आपको बता दूं राहुल जी कि आज के समय दुनिया में सबसे जो बड़ा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर प्रोग्राम जो चल रहा है वो पहल चल रहा है, यानी गैस सब्सिडी का पैसा जो आपके सीधे बैंक के खाते में मिल रहा है। शायद तेरह करोड़ लोग हैं जो इसका फायदा उठा रहे हैं।
ये वही स्कीमें हैं जिनकी आप निंदा किया करते थे जब नंदन नीलेकनी और चिदम्बरम साहब इनकी मुखालफत किया करते थे। अब अब आप उस पर चेंज कर रहे हैं। पहले आप उसकी एकदम लगातार मुखालफत करते थे, अब आपको उसमें फायदे नजर आ रहे हैं।
राहुल जी राहुल जी राहुल जी जो नेशनल आइडेंटिटी कार्ड का पहला जो आरंभ हुआ वो एन डी ए सरकार श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की सरकार में हुआ। ये हमारी योजना है। हम लोगों ने कई बार कहा था कि हम लोग इस प्रकार का एक कार्ड लाएंगे, इस प्रकार से हम लोग डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर देंगे।
और जब यू पी ए करने की कोशिश कर रही थी, बार बार हमले पे हमला, चिदम्बरम पर हमला, साथ के साथ नंदन नीलेकनी पर हमला। अब आपको लग रहा है कि उनकी स्कीम बड़ी शानदार थी। चिदम्बरम साहब ने हाल ही में इंडिया टुडे को इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा कि बी जे पी उन तमाम चीजों के लिए श्रेय लेने की कोशिश कर रही है जो कि यू पी ए की सरकार करके गई।
कहानी ये है कि जो उनकी गलत योजनाएं थी, उन्होंने भी कोशिश किया कि जनधन योजना जिस प्रकार से हम लोगों ने पंद्रह सोलह करोड़ लोगों को खाता खुलवाया है, उनकी भी कोशिश थी एक ज़माने में कि इस प्रकार की जो बैंकिंग दी अनबैंक को जो हम लोग कर रहे हैं उस प्रकार से वो भी करें। उनकी स्कीम फेल हो गई। हम लोगों ने उसी तरीके से उसी सोच को ली, स्कीम में परिवर्तन लाए। हम लोगों ने देखा कि इसका इंप्लीमेंटेशन कैसे किया जाए, किसके साथ किया जाए और किस तरीके से इसका प्रचार किया जाए।
सर उम्मीदवार सर उम्मीदवार मोदी का एक बड़ा वादा था कि दस करोड़ नौकरियां वो पैदा करेंगे पाँच साल में।
जब हम लोगों ने किया तो सही हो गई।
पहला साल हो गया, दो करोड़ नौकरियां पैदा होनी चाहिए थी। आंकड़े देखते हैं वो कहते हैं कि नहीं, आ, बल्कि ऑटो जैसे सेक्टर में तो चालीस हज़ार लोगों की नौकरियां गई। वो कह रहे हैं कि जॉब ग्रोथ जो है वो तो स्लो डाउन हो रही है पिछले एक साल में, आप तो दो करोड़ नौकरी हर साल पैदा करने की बात कर रहे हैं।
देखिए, हम लोग जो मेक इन इंडिया में कोशिश कर रहे हैं, हम लोग जो मुद्रा बैंक के माध्यम से हम लोग जो कोशिश कर रहे हैं, हम लोग जो इनोवेशन में कोशिश कर रहे हैं, इन सब जो हम लोगों की जो हमारे प्रयत्न हो रहे हैं, मुझे बिल्कुल भरोसा है कि जो हम लोग चाह रहे हैं कि जो हम लोग हम लोग जो रोजगार देना चाह रहे हैं हम लोग ज़रूर देंगे।
तो आप मान रहे हैं कि पहले साल में दो करोड़ नौकरियां पैदा नहीं हुई?
देखिए, पिछले साल में क्या हुआ है कि जैसे मैंने बताया आपको कि जो विकास की जो ट्रेन थी वो पटरी से गिर चुकी थी, इसे पटरी में लाने में समय लगा है। अब हम लोग उसको रफ्तार से, गति से इस ट्रेन को आगे बढ़ा रहे हैं। तो अब देखिए क्या क्या होता है।
नहीं, तो हकीकत यह है कि जो वादा था कि दस करोड़ नौकरियां मतलब हर साल में दो करोड़ नौकरियां, वो तो नहीं पैदा हुई।
वादे जो हैं वो पाँच साल में पूरे किए जाते हैं।
हाँ, तो ये तो मतलब सौ दिन में जो अच्छे दिन आएंगे, सौ दिन में काला पैसा वापस आ जाएगा।
ये आप कह रहे हैं, हम लोगों ने हम लोग हम लोग कह हम लोगों ने कहा था हम लोगों ने कहा था कि हम लोग पूरी तरीके से प्रयत्न करेंगे और बिल्कुल हम लोग ये सब चीज़ें पूरे करेंगे।
नहीं, ये तो कैंडिडेट मोदी कह रहे थे, ये तो आपका चुनावी वायदा था सर। एक और जो बड़ा आरोप आपकी सरकार पर लग रहा है वो ये कि सामाजिक क्षेत्र में महिलाओं पर, बच्चों पर जो पैसा खर्च हो रहा है उसको आपने कम कर दिया है। एक ताज़ा आंकड़ा कहता है कि चार लाख उनतालीस हजार करोड़ रुपए सोशल सेक्टर, सामाजिक क्षेत्र में स्पेंडिंग कम हुई है।
यहां तक कि अब महिला मंत्री मेनका गांधी तो चिट्ठी दर चिट्ठी लिखकर प्रधानमंत्री को शिकायत कर रही है कि हमारा पैसा, महिलाओं को, बच्चों का पैसा क्यों काट रहे हैं आप।
नहीं, इनको हमको पूरी तरीके से इस बात को समझना चाहिए। देखिए, जो हम लोगों ने काम किया, बहुत ऐतिहासिक काम किया, इसी वित्त मंत्रालय में ये काम हुआ कि जो पहले बत्तीस प्रतिशत हम लोग राज्यों को दे रहे थे, अब हम लोग उसको बयालीस प्रतिशत दे रहे हैं। तो जो पैसे जो केंद्र मंत्रालय थे जिनके पास था, वो पैसे अब हम लोगों ने एकदम डायरेक्ट हम लोगों ने राज्यों को दे दिया। ये सब नहीं नहीं
वो कह रही है कि एक सौ नौ बिलियन रुपए कम हैं, जो कि न्यूट्रिशन स्कीम है उसमें पैसा उन्होंने कम कर दिया है।
वो जो पैसे कटा नहीं है, ये कट ये ये गलत शब्द है, इसका शब्द का प्रयोग नहीं, ये शब्द देखिए सही सही सत्ताईस सही शब्द होगा।
ये आप ही की मंत्री कह रही है सर, आप ही की मंत्री की चिट्ठी से मैं पढ़ के बता रहा हूं, सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार पंद्रह की मेनका गांधी की चिट्ठी है।
हम लोगों ने कटौती नहीं की, हम लोगों ने ट्रांसफर किया। जो पैसे केंद्र मंत्रालय में था अब वो राज्यों को चले गए हैं। राज्य इनको और भी बेहतर तरीके से धरातल पे उतार देंगे।
नहीं चलिए, आप ही की मंत्री शिकायत कर रही है तो हमने ये मुद्दा उठाया। साथ ही साथ शिकायत कर रहे हैं जाने माने agricultural scientist M S Swaminathan, वो कह रहे हैं कि जो न्यूनतम शुल्क मिलना चाहिए किसानों को, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, जो कि कैंडिडेट मोदी ने वायदा किया था कि यूपीए की सरकार नहीं करती, हम बढ़ाएंगे, जिस जिस दाम पर सरकार किसानों से खरीदती है पचास फीसदी बढ़ाने का था, वो वादा अब आप मुकर गए। ये वादा आप लोग करते हैं चुनाव से पहले, चुनाव में सत्ता मिल जाती है, इतना बड़ा बंगला मिल जाता है, अच्छा अच्छा आपको दफ्तर मिल जाता है, फिर आप भूल जाते हैं मंत्री जी।
नहीं नहीं, हम लोग अपने हम लोग हम लोग जनता के लिए मेहनत करते हैं, जनता के लिए संघर्ष करते हैं।
नहीं, ये वादा था कि नहीं मोदी जी का? ये
और हम लोगों ने कहा था कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे हम लोग कोशिश करेंगे कि जो भी सबसे उचित दाम है जो हमारे किसानों को बिल्कुल मिलना चाहिए, वो उचित वो उचित वो उचित दाम उनको मिलना चाहिए और उस पे उस पे हम लोग अग्रसर हैं एकदम।
सर पचास फीसदी बढ़ाने का वादा था जो अब आप पलट गए हैं, तो क्यों नहीं? नहीं, कहाँ अग्रसर है आपका जो सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा है, मैं उससे कोट करके बता रहा हूं, उसमें आप ये कह रहे हैं कि जो प्राइसिंग पॉलिसी है सरकार की उसके तहत हम कॉस्ट प्लस एक्सरसाइज में नहीं जा सकते, इस वजह से हम दाम नहीं बढ़ा सकते, किसान बहुत आहत हैं।
नहीं देखिए, जो वादा था वो वादा हम लोग ज़रूर पूरा करेंगे।
तो कोर्ट में उल्टी क्यों बात कर रही है आपकी सरकार?
नहीं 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 देखिए देखिए और अगर कोर्ट में कहा गया है तो ज़रूर इसका भी कोई ना कोई कारण होगा, परंतु जैसे मैंने आपको पहले भी कहा है, हमारी कोशिश, ये कृषि प्रधान देश है, हम लोगों ने हरदम कहा है कि हम लोग किसानों के हित में काम करेंगे और जो उचित मिनिमम सपोर्ट प्राइस है सब आंकड़ों को लेकर, सब मामले को लेकर।
तो चुनाव से पहले आपको कुछ और उचित लगता है, सरकार में आने के बाद आपको कुछ और उचित लगता है।
देखिए, चुनाव चुनाव के समय हम लोगों ने जो वादे कहे थे हम लोगों ने पूरी किए हैं उन सबको।
कोर्ट्स में तो आप पलट गए। एक और वादा जिस पर अभी कोई एक्शन नहीं हुआ वो है वन रैंक वन पेंशन का। एक्स सर्विस जो रिटायर्ड हमारे सेनानी हैं, उन्होंने सरकार पर जंग का ऐलान कर दिया है। बड़ी रैली होने वाली है जून के मध्य में। अब ये तो सर आप ही को अपनी तिजोरी खाली करनी है, तिजोरी थोड़ा खाली कीजिए, हमारे सेनानियों की मदद कीजिए, क्यों नहीं करते आप?
नहीं नहीं, इस पर मैं बड़ा स्पष्ट तरीके से कह सकता हूँ, आपको बता सकता हूँ कि हमारी पूरी कोशिश यही है कि वन रैंक वन पेंशन को जितने जल्दी हम लोग इसका इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं हम लोग ज़रूर करेंगे।
नहीं तो क्यों नहीं कर पाए अब तक? साल भर हो गया है सर, ये तो बड़ी फास्ट गवर्नमेंट थी।
इस बार नहीं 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 देखिए नहीं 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 साल भर तो हो गया है, परंतु आप समझिए कि कई सारे लोग हैं जो कई सारे पद पे हैं जिनको हम लोगों को इक्वलाइज करना है। जब इक्वलाइज करना होता है ये बड़ा एक कॉम्प्लिकेटेड सिस्टम होता है और इसको इस तरीके से हम लोग करें जिसमें ये ना हो कि किसी को बेइंसाफ़ी हो। तो देखिए देखिए इसमें इसमें धनराशि नहीं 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 सब लोग सब लोग एकदम सब लोग तैयार हैं।
नहीं, क्योंकि जब जब पूछा गया तब तक वित्त मंत्री ने कहा, रक्षा मंत्री ने कहा कुछ दिनों की बात है, बहुत जल्द हो जाएगा। अब कह रहे हैं हमें मालूम नहीं, पांच साल का वक्त है हमारे पास।
नहीं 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 ये ऐसा कोई नहीं कुछ कह रहा है। सब लोगों ने कहा है कि पूरी तरीके से इस वादा को हम लोग हम लोग इम्प्लीमेंट करेंगे। हम लोगों को बस यही तय करना है कि नीतियाँ एग्जैक्टली कैसी होनी चाहिए, क्योंकि इसको बड़ी बारीकी से, ये बड़ी महीन तरीके से हमें करना है।
नहीं तो अब तक क्यों नहीं कर पाए आप? नहीं, कई सारे जो सेनानी हैं उनको हम जानते हैं, वो कहते हैं कि शायद वित्त मंत्रालय के जो बाबू हैं वो चाहते नहीं कि सेनानियों को पैसा मिले।
नहीं नहीं नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। माननीय वित्त मंत्री जी ने खुद स्वयं कहा है और कई बार कहा है कि हमारी तरफ से कोई संकोच नहीं है, परंतु जो योजना, जो स्कीम हम लोगों को लागू करनी है, इस प्रकार से, जैसे मैंने आपको भी कहा, इस प्रकार से लागू करनी है।
नहीं सर, टाइमलाइन दीजिए ना, ऐसे मतलब कोई जलेबी थोड़ी है कि हम जलेबी पका रहे बनाएंगे खिलाएंगे आपको।
नहीं देखिए, टाइमलाइन नहीं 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 ऐसी
कब आएगी सर जलेबी, कब बनेगी?
सब स्टेक होल्डर्स जो हैं उन सब की हम लोग बातें सुन रहे हैं, उन सब के हम लोग जो भी कुछ जो बयान है वो ले रहे हैं।
वो तो जो जो कहना था सबने कह दिया है।
नहीं, अभी थोड़ा बहुत और इसको हम लोगों को तैयार करके पूरी तरीके से इसका अध्ययन करके,
नहीं, टाइमलाइन बताइए, एक महीना, एक हफ्ता, एक साल, पांच साल, बताइए।
देखिए टाइमलाइन देने वाले रक्षा मंत्री जी हैं, आप उनसे स्वयं पूछ लीजिए।
नहीं, जारी तो आपने करना है, रक्षा मंत्री ना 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 रक्षा मंत्री मेरे साथ बैठे थे aajtak के मंथन पर, उनसे पूछा गया, उन्होंने कहा कि मैंने सर जो करना था मैंने कर दिया है, मैंने वित्त मंत्रालय को अपने रिकमेंडेशंस दे दिए हैं, अब उन्होंने करना है।
नहीं नहीं
अब ये नहीं कि दाएं हाथ को नहीं मालूम कि बाएं हाथ क्या करना है।
नहीं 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 देखिए ऐसा है कि हम लोगों को पूरी तरीके से इसका अध्ययन करके जो सही चीज़ है वो बिल्कुल करना है, मंत्रालय को इसको इम्प्लीमेंट करना है जरूर।
तेजी से अध्ययन कीजिए, जल्दी से फैसला कीजिए। यही आप तमाम जो हाल में ओपिनियन पोल आए वो ये बता रहे हैं कि पहले साल में मोदी सरकार की सबसे बड़ी नाकामी ये रही कि वो किसानों की जो परेशानियां थी उन्हें सुलझा नहीं पाए, और ये आपकी सरकार का सबसे बड़ा नेगेटिव रिपोर्ट कार्ड माना जा रहा है। क्यों सरकार किसानों के खिलाफ नजर आ रही है?
हम लोग किसानों के हित में बहुत कुछ कर रहे हैं। मैं बताऊं, जो ऐतिहासिक योजना हम लोग ने लाई है, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, उसमें हम लोगों ने कहा है कि हम लोग हर खेत में पानी दिलवाएंगे। ये बहुत बड़ी एक बात होती है। साथ साथ हमने कहा है कि सॉइल हेल्थ कार्ड लाकर हम लोग अपने जो किसान भाई और बहनों हैं उनको बताएंगे एकदम स्पष्ट तरीके से कि उस खेत में अगर उन्हें कुछ उस फसल निकालनी है तो किस चीज़ की सबसे उचित फसल होगी।
नहीं तो क्यों ये धारणा बन रही है कि ये सरकार किसानों के खिलाफ है, जो कि नेशनल ओपिनियन पोल में निकल के आ रहा है?
नहीं देखिए, ये ये आपकी आंकड़े आपके आंकड़े हैं, के माध्यम से करेंगे।
एक बड़ी शिकायत जो किसानों की है वो ये कि यू पी ए के बिल में ये था सर कि जो भी लोग उस जमीन पर निर्भर हैं, जब लैंड एक्विजिशन होगा तो उन सबको कुछ ना कुछ कॉम्पनसेशन, मुआवजा दिया जाएगा। आपके बिल में यह है कि जो लोग आ, उस जमीन के मालिक हैं सिर्फ और सिर्फ उन्हें कॉम्पनसेशन दिया जाएगा। कांग्रेस कह रही है, किसान भी कह रहे हैं कि कई सारे लोग हैं जो कि जमीन के मालिक नहीं लेकिन पूरी तरह से उस जमीन पर निर्भर हैं, अब तो वो धरे के धरे रह गए।
देखिए, अफेक्टेड लोगों का जो है बहुत पूरी तरीके से इसका विवरण किया गया है लैंड एक्विजिशन बिल में। अफेक्टेड लोग जो हैं वो कई किस्म के लोग हैं। कुछ लोग हैं जिनको ज़मीन पे टाइटल है, कुछ लोग हैं जिस पे जो वहाँ जाकर आ, के, के, मतलब किसान ही का काम करते हैं, और उन सब लोगों को हम लोग मुआवजा देंगे। और अगर आप मुआवजे की बात कर रहे हैं, मैं आपको ये भी ध्यान दिलाना चाहता हूँ कि हम लोगों ने जो क्रॉप डैमेज हुआ है, जो पहले लोग कहते थे कि जब आधा आपके क्रॉप का डैमेज होगा तभी आपको मुआवजा मिलेगा, हम तो कह रहे हैं कि एक तिहाई पे आपको मुआवजा मिलेगा।
सर वो तो अब किया जब किसान आत्महत्या करने लग गए, जब परेशानी होगी, जब एक किसान ने अपने आप को नई दिल्ली में आत्महत्या कर ली तब आपने जाके किया सर।
नहीं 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 बिल्कुल नहीं। आप गजेंद्र सिंह की बात करें, वो तो आम आदमी पार्टी में हुआ था।
उसके बाद किया ना आपने, जब किसान एकदम बेबस हो गए तब आपने घोषणा की।
देखिए नहीं, हम लोगों ने हम जब जैसे जैसे नहीं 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 ये
जिस रफ्तार से बढ़ना चाहिए था उससे नहीं। ये भी सर आरोप बार बार लगता है कि नेपाल हुआ, मंगो मंगोलिया के किसानों के साथ प्रधानमंत्री वक्त बिता रहे हैं, लेकिन हिंदुस्तान में किसानों के साथ प्रधानमंत्री वक्त नहीं बिता रहे।
हम लोग सब लोग किसानों के साथ, हम लोग सब लोग जा रहे हैं, सब लोग रहे हैं।
नहीं, पी एम क्यों नहीं गए सर? बावन दिन वो देश के बाहर रहे तीन सौ पैंसठ में से।
पी एम साहब को बहुत सारी चीज़ों का संभालना होता है।
नहीं तो किसान प्राथमिकता नहीं है, मंगोलिया जाना प्राथमिकता है, चीन जाना प्राथमिकता है, कोरिया जाना प्राथमिकता, किसानों के पास नहीं गए सर।
नहीं, बिल्कुल है, वो वो गए, वो सब जगह जा रहे हैं, हम लोग सब जगह जा रहे हैं। और जो किसानों की जो समस्या है उसको पूरी तरीके से हम लोग समझते हैं, जानते हैं। है
वाजपेयी जी के बड़े मंत्री हुआ करते थे अरुण शौरी, उन्होंने हाल ही में हमें एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने कहा कि ये सरकार सुर्खियां बटोरने में ज़्यादा दिलचस्पी रखती है, नीतियां बनाने में कम। उन्हें लगता है कि कोई बड़ा पिक्चर नहीं है जिस पर सरकार काम करी, छोटी छोटी चीज़ें बहुत हो रही।
हमारी कोशिश है कि जो हिंदुस्तान का जो सप्लाई साइड है, यानी हमारी जो प्रोडक्टिव कैपेसिटी है, आप उसको चाहे आप हार्ड एसेट्स की तरफ से देख लीजिए, जो हमारे कारखाने हैं, हमारे पावर प्लांट हैं, हमारे रास्ते हैं, हमारे हाईवे हैं, इन सब पे हम लोग ध्यान दे रहे हैं, इन सबको हम लोग बढ़ोतरी दे रहे हैं। और साथ साथ जो हमारे सॉफ्ट एसेट्स हैं, अब देखिए हर कोई चाहता है कि किसी तरीके से पिक्चर अपने आप तैयार करे, शायद उन्हें जो हम लोगों ने उनको जो पिक्चर दिखाया है उनके लिए नहीं।
नहीं तो अरुण शौरी ये क्यों कह रहे हैं? तो आप ही के मंत्री रहे ना सर।
देखिए हर कोई की सोच अलग होती है, वही मैं आपको समझा रहा हूँ। दिखाते हैं
एक आपकी सरकार का वादा था कि भारत में टैक्स टेररिज्म कम होगा। वॉल स्ट्रीट जर्नल की हाल ही की हेडलाइन है, टैक्स टेररिज्म हिंदुस्तान में एक बार फिर से। मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स को लेकर विदेशी निवेशक परेशान हैं। पहले कहा जा रहा था कि देखिए जो स्टॉक मार्केट है कितनी तेजी से बढ़ रहा है, देखिए अच्छे दिन आ गए। अब तो सर वो स्टॉक स्टॉक मार्केट भी औंधे मुंह गिर रहा है
स्टॉक मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर गया था, फिर थोड़ा नीचे आया, फिर ऊपर जा रहा है, तो ये थोड़ा बहुत ये नहीं, ये तो फिर आप भी आप अपना तर्क निकाल रहे हैं इस विषय पे, ऐसी बात नहीं है।
टैक्स टेररिज्म की वजह से सर।
टैक्स टेररिज्म का जो मामला उठा था उसको हम लोगों ने पूरी तरीके से लोगों को समझा दिया कि हमारी जो सरकार है वो ऑन अ गो फॉरवर्ड भविष्य के लिए बेसिस पे अगर आप देखें तो बिल्कुल इन सब मामलों को हम लोगों ने बिल्कुल स्पष्ट कर दिया है और इसे संभाल लिया है। जी हाँ, ऐसा सच है कि कुछ पुराने केसेस पड़े हुए हैं जो आज के समय जो आज के समय नहीं, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत राहुल जी।
नहीं, ये तो आप नया लेके आए हैं मिनिमम ऑल्टरनेट टैक्स, तो अब अब आप नया लेके आए हैं।
जो पुराने जो विषय थे, पुराने जो केसेस थे, जो सब जुडिस है, जो इस समय न्यायालय में है, उनको हमें संभालना है।
चलिए सर, आखिर में ये बताएं कि चलिए पिछले एक साल का तो हमने मुआयना किया, तमाम सवाल आपसे पूछे, अगले एक साल में तीन ऐसी क्या बड़ी चीज़ें हैं वित्त मंत्रालय में जो आप करेंगे जिनका सीधा सीधा फायदा उन तमाम लोगों को मिलेगा जो इस वक्त seedhi baat देख रहे हैं?
देखिए, पहला तो मैं ये कहूँगा कि जो जन सुरक्षा का जो हम लोगों ने पूरी तरीके से जो योजना निकाली है, जिसमें आपको बीमा योजना मिल सकती है, जीवन बीमा मिल सकती है, आपको दुर्घटना बीमा मिल सकती है। इससे जो बीमा योजनाएं हैं इनसे जनता को बहुत फ़ायदा होगा, पेंशन से बहुत फ़ायदा होगा। तो ये एक पहला मुद्दा है, एक बहुत प्रमुख मुद्दा है जिसको मुझे लगता है जो वित्त मंत्रालय से जो हो रहा है जनता को इससे बहुत लाभ मिलेगा। दूसरी बात मैं ये कहूँगा कि जो हम लोग इंफ्रास्ट्रक्चर में जो हम लोग पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, चाहे वो आप रेलवेज़ देख लीजिए, चाहे आप सड़कों में देख लीजिए, पोर्ट्स में देख लीजिए, पावर सेक्टर में देख लीजिए, ये सब जो इंफ्रास्ट्रक्चर जो तैयार होगा इससे भी मुझे लगता है लोगों को बहुत सुविधा मिलेगी और बहुत इससे लाभ होगा। तीसरी बात मैं ये कहूँगा कि अगर अब आप देख रहे हैं कि जो मैन्युफैक्चरिंग में मेक इन इंडिया में जो ज़बरदस्त तरीके से बढ़ोतरी हो रही है, फैक्ट्रियाँ बन रही हैं, वहाँ जो रोज़गार तैयार होंगे उससे भी मुझे लगता है कि युवाओं को बहुत फ़ायदा होगा, क्योंकि उनको रोज़गार मिलेंगे और उस रोज़गार के कारण जो ज़िंदगी में उनका शुभ आरंभ होना चाहिए वो बिल्कुल अच्छी तरीके से होगा।
चलिए, वरना अच्छे दिन आपकी इंडिया शाइनिंग हो जाएगा, लोगों की बड़ी पैनी नजर है आपके काम पर। तो ये थी Jayant Sinha से आज की Seedhi Baat. ये कार्यक्रम आपको कैसा लगा? आप अपनी राय हमें ईमेल के जरिए भेज सकते हैं। हमारा ईमेल का पता है एस बी एट aajtak डॉट कॉम। साथ ही साथ इस कार्यक्रम को आप हमारी वेबसाइट पर देख सकते हैं जिसका पता है W W W dot aajtak dot in slash Seedhi Baat. तो अगले सप्ताह एक बार फिर से मुलाकात होगी। तब तक के लिए देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए aajtak.